हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद हुआ कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अब मैं आपके सामने ये वीडियो जो लेके आई हूँ, बहुत ही अच्छा वीडियो है। इस वीडियो को स्किप मत करिएगा, पूरा वीडियो देखिएगा, ठीक है? आप लोग के लिए बहुत ही इसमें जानकारी है, चीज़ हैंगे। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि ये कतरन है जो आर्मोल के साइड कटता है ब्लाउज में, वो कतरन है, ठीक है? तो इससे हमें एक स्लीव बाजू तैयार करनी है। तो ये जो साइड में, आर्मोल के साइड में होता है कतरन, जो कट के निकल जाता है अस्तर, तो उसी को दोनों को मैंने ज्वाइंट कर दिया। दोनों को ज्वाइंट करने के बाद ये देखेंगे आपको एक बाजू जो है वो तैयार हो गया, ठीक है दोस्तों। मतलब एक बाजू का पूरा तैयार हो गया है सिर्फ हमारे कतरन से। अब ये जो है ये दोनों ज्वाइंट में से गला कटा हुआ है, वही गले का हैगा, ठीक है, दोनों गले का एक साइड ही मैंने कटिंग करके निकाल लिया है। अब इससे ये हुआ कि हमारा जो है, अब इसको मैं कट करके निकाल दूँगी, ठीक है। और ये जो दोनों को में से काट के रख रखी थी पहले वाले में से, साइड का इधर से, साइड का उधर से, दोनों साइड से मैं मैं दोनों साइड साइड को मैं स्टिच कर दे रही हूँ, ठीक है। और फिर उसके ऊपर पट सिलाई मैं दे दे रही हूँ, ठीक है। पट सिलाई देने से हमारा जो है स्टिच करने से मजबूत हो जाता है, ठीक है, कपड़ा। अब ये दोनों से मैं भी पट सिलाई दे के इसको भी मजबूत कर दे रही हूँ, ठीक है। तो दोस्तों जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, तीरा और आर्मोल मात्र और गोल गले की गोलाई वाला जो कतरन कटा हुआ है अस्तर से हमारा अस्तर से हमारा ये बाजू हमारा पूरा तैयार हो गया है। ये सिर्फ कतरन से है, तो कभी बाई चांस आपके पास गले बाजू के कटिंग के लिए अस्तर ना हो तो हम ऐसे भी कर सकते हैं। ऐसा करने से ये होगा कि हमारी बाजू फिनिशिंग से निकल जाएगी, ठीक है दोस्तों। और लंबाई भी हमारी जितनी मुझे रखनी है उतनी ही लंबाई है। इस की बाजू की लंबाई मुझे पाँच चाहिए थी तो पाँच क्या साढ़े पाँच हैगा, ठीक है, छः है, ठीक है, तब भी मैं कट करके निकाल दूँगी। तो देख रहे हैं ना दोस्तों कितना है वो मतलब इजी है ये। तो ऐसे ऐसे अगर आप लोग करेंगे तो आपको ये कटिंग करने में कोई परेशानी नहीं होगी। अब मैं क्या करूँगी, इसकी गोलाई कर दूँगी, ठीक है, एक गोलाई ऊपर से एक गोलाई नीचे से, तो ये हमारा तीरा कट के निकल गया, ठीक है दोस्तों। और उसके बाद ये साइड से मैं थोड़ा सा कट मार दूँगी, ठीक है। ऐसा करने से हमारी पूरी बाजू एकदम फिनिशिंग से अस्तर कटिंग हो जाएगी। और ये तो अंदर है तो वो तो दब जाएगा, ठीक है। और हमें आ, दूसरा ये सब जब यूज़ करना चाहिए जैसे इमरजेंसी हो, हमारे पास अगर कपड़ा ना हो और हमें इतने में ही निकालना हो तो हम ये काम कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो अब ये मैं दोनों को दोनों अस्तर, जो अस्तर वाला कपड़ा है उस कपड़े को कपड़े के ऊपर रख के, ब्लाउज के कपड़े के ऊपर रख के, ब्लाउज के ऊपर रख के और उसके बाद मैं इसकी स्टिच कर दूँगी, ठीक है। तो पहले मैं इसको पट, आ, सीधा कपड़ा करके, उल्टा कपड़ा करके और इसको दोनों बाजू को स्टिच करूँगी। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं सीधे सीधे मैं लंबाई सिलाई चलाती जा रही हूँ बाजू की में, तो ये पूरी स्टिच होती जा रही है।
दोस्तों, आशा कोई वीडियो आप लोग को अच्छा लग रहा होगा। अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ दोस्तों मेरे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करा करिए और ये वीडियो स्किप मत करिए दोस्तों। अगर जितना अगर पूरा अगर वीडियो आप देखेंगे तो आप लोग के लिए समझने में आसानी होगी और आप लोग स्किप कर देते हैं, इसीलिए आप लोग को परेशानी होती है, ठीक है? तो आप स्किप मना करके इस वीडियो को पूरा देखिए, पूरा देखेंगे तभी आपको ये वीडियो समझ में आएगा। और बचे खुचे कपड़े से आपको बाजू पूरी फिनिशिंग तैयार हो जाएगी, ठीक है दोस्तों? तो ये भी मैंने पूरी पट साइड में सिलाई चला दी, जो बाजू के साइड में है, ठीक है? तो जो हमारा ऊपर का कपड़ा है वो तो हमारा एकदम नॉर्मल बढ़िया कपड़ा है, उसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है और ये हमारा अस्तर हमने उसको फिनिशिंग करके अंदर कर दिया। तो देख रहे हैं ना दोस्तों कितना अच्छा ये हमारा जो बाजू है वो बन के आ रहेगा। फिर उसके बाद मैं अंदर से पट सिलाई चला दूँगी, पट सिलाई ऊपर से चला दूँगी, ठीक है? तो ये बाजू की हमारी पट सिलाई होगी, दोनों बाजू हमारी निकल के चली आ जाएगी। दोस्तों ऐसे अगर आप अपना काम करते हैं तो आपके काम में कोई प्रॉब्लम नहीं आती है और बहुत ही आराम से ये वीडियो सॉरी ये बाजू तैयार हो जाएगा, ठीक है? तो ऐसे दोनों बाजू मैं अपनी तैयार कर रही हूँ। दोस्तों प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब करिए मुझे, ठीक है दोस्तों। तो ये आपको पूरा दिखाई दे रहा होगा, ये पूरा मैंने फिनिश कर दिया, ठीक है। अब फिनिश करके इसकी फिनिशिंग पूरी करके अब उसके बाद मैं इसकी स्टिचिंग चलाऊंगी। ऊपर से सिलाई मैंने चलाती जा रही हूँ दोनों बाजुओं पे बाजू रख के, ठीक है। इसको भी स्टिच कर रही हूँ, एक बाजू मेरी स्टिच हो चुकी है ये। अब दूसरी बाजू पे भी मैं कपड़ा रख के अस्तर रख रही हूँ, अस्तर रख के इसको भी स्टिच कर रही हूँ, ठीक है। अब मैं कट करके दोनों बाजू को निकाल दूंगी। तो ये कट करके मैं पूरी बाजू निकाल दे रही हूँ कटिंग करके। तो ऐसे मेरी फिनिशिंग से पूरी बाजू तैयार हो गई है और आप लोग देखेंगे दोनों बाजू एकदम रेडी है और पूरा लंबाई चौड़ाई सब मेरी बराबर है, जितनी मुझे चाहिए थी उतना ही हैगा, कोई कमी नहीं है, ठीक है। देख रहे हैं ना दोस्तों कितना अच्छा फिनिशिंग और रखा है। तो ऐसे भी आप कतरन से अपने बाजू को तैयार कर सकते हैं, ठीक है। ओके, तो आशा होगा वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे तो प्लीज़ दोस्तों लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। थैंक यू दोस्तों।